Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं rotationplasty के बारे में। rotationplasty क्या होता है, कब ये प्रोसीजर को डॉक्टर्स करते हैं और क्यों किया जाता है, साथ ही इसके rotationplasty के होने के बाद क्या क्या चीज़ें होती हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ती है और किस तरीके से rotationplasty एक ट्यूमर केस के अंदर हेल्प करती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। rotationplasty एक सर्जिकल प्रोसीजर है जो कि एक एक्सीलेंट ऑप्शन प्रोवाइड करता है उन पेशेंट्स के लिए जिनको घुटने पर या घुटने के नज़दीक ट्यूमर हो। सर्जन्स क्या करते हैं, rotationplasty के अंदर अफेक्टेड एरिया को निकाल देते हैं अलोंग नी जॉइंट्स, मतलब घुटने के साथ वो अफेक्टेड एरिया को रिमूव कर देते हैं, मगर जो आर्टरीज, वेन्स और नर्व्स हैं जो लोअर लेग में सप्लाई हो रही है उसको प्रिजर्व करते हैं और जो आपका लोअर लेग है उसको एक सौ अस्सी डिग्री मूव कर दिया जाता है, एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट कर दिया जाता है और अपर लेग के साथ जोड़ दिया जाता है, जिससे होता क्या है, आपका एंकल सेम प्लेन में आ जाता है जहां पर आपका पुराना घुटना था। तो एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट होने के बाद आपका जो एंकल है, जो हील है, वो सेम प्लेन में आ जाती है जहां पे आपका पुराना घुटना था। जिससे होता क्या है, जो आपका एंकल है जब वो मूव करता है तो वो उस डायरेक्शन में मूव करता है जिस डायरेक्शन में आपका पुराना घुटना मूव करता था। तो दोस्तों, इस तरीके से rotationplasty का प्रोसीजर होता है कि आपके जो अफेक्टेड पार्ट है उसको डॉक्टर्स रिमूव कर लेते हैं अलोंग नी जॉइंट, और जो आपका एंकल है, जो नीचे का बचा हुआ लोअर लेग है, उसको अपर लेग के साथ एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट करके जॉइंट कर दिया जाता है। तीन से छः महीने बाद जब पेशेंट की बोन प्रॉपर तरीके से हील हो जाती है तो उस पेशेंट को प्रोस्थेसिस दिया जाता है। तो जो उसका एंकल का मूवमेंट होता है, प्लांटर फ्लेक्शन एंड डॉर्सीफ्लेक्शन, अब वो घुटने के फ्लेक्शन और एक्सटेंशन की तरह वर्क करता है। जब पेशेंट को प्रोस्थेसिस फिट किया जाता है तो उसके पास अच्छी मोबिलिटी होती है, अच्छा फंक्शन होता है, यहाँ तक कि पेशेंट बिना किसी सपोर्ट के खुद से चलने भी लगता है जब उसको प्रोस्थेसिस लगा दिया जाता है। क्योंकि ऑपरेशन के सेकेंड डे से ही पेशेंट की फिजियोथेरेपी स्टार्ट हो जाती है, पेशेंट की मसल्स को स्ट्रेंथन करने का काम फिजियोथेरेपिस्ट करते हैं और साथ ही उसको प्रॉपर तरीके से गेट ट्रेनिंग उसकी स्टार्ट हो जाती है, स्टार्टिंग में वॉकर के ज़रिए से, then crutches के सहारे से, और उसके बाद प्रोस्थेसिस लगने के बाद इंडिपेंडेंट उस पेशेंट को फिजियोथेरेपिस्ट के द्वारा चलाया जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने बात की कि rotationplasty किस तरीके से वर्क करती है, कैसे प्रोसीजर काम करता है, कैसे एक सर्जन पेशेंट के पैर को एक सौ अस्सी डिग्री रोटेट करके जोड़ देते हैं। और कई बार पेशेंट्स को लगता है कि हम नहीं चल पाएंगे, but it's a good way to walk, क्योंकि जब आपका rotationplasty हो जाता है और जब उसके बाद प्रोस्थेसिस लगता है तो ईजीली पेशेंट वॉक कर सकता है, उसकी पूरा जो फंक्शन है लेग का वो प्रिजर्व रहता है।
और प्रोस्थेसिस लगने के बाद बिना किसी सहारे से पेशेंट हर वो काम कर पाता है जो एक नॉर्मल नॉर्मल व्यक्ति करता है। आप भाग सकते हो, दौड़ सकते हो, खेल खेल सकते हो। तो इस तरीके से rotationplasty बहुत अच्छे तरीके से की जाती है पेशेंट की। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने बताया कि हमारे देश में जो सर्जन्स rotationplasty करते हैं उसका क्या रोल होता है, कैसे ट्यूमर को रिमूव करने के बाद पेशेंट की फंक्शन मोबिलिटी और पेशेंट का जो फंक्शन है, मोबिलिटी है, जो उसका कंट्रोल है, ग्रेटर कंट्रोल उसकी बॉडी का, वो मेंटेन किया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.